Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और अभी आपको पता है SEBI Grade A का रिजल्ट आ गया है। एक्चुअली uh, मैं थोड़ा बिजी था, हमारा एक्सट्रीम बी का कोर्स चल रहा था दिल्ली में, it's residential course था वो, और मतलब फुल डे मैं वहाँ पे बिजी था। मॉर्निंग एट से लेके रात को बारह बजे तक वहाँ पर लेक्चर चलते थे। काफ़ी मतलब अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इन बिटवीन मुझे काफ़ी रिक्वेस्ट आई स्टूडेंट की, सर आप जो SEBI Grade A का भी जो फेज़ टू एग्ज़ाम होगा वहाँ पर आपको पता है इंग्लिश के पेपर में ऐसे लिखना होता है सारे स्ट्रीम के लिए। तो उसके लिए आ, मुझे काफ़ी सारे रिक्वेस्ट आई थी कि सर आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताइए, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो अभी बनाया है। तो ये देखिए, मतलब ये तो SEBI के लिए है, और बाकी जितनी सारी एग्ज़ाम अब अभी आगे होने वाली है, जहाँ जहाँ पे आपको ऐसे लिखना है वो सारे एग्जाम्स के लिए अगर आप ये टॉपिक्स कर लेंगे, ये मतलब टॉपिक मतलब ये ब्रॉड एरियाज है। अगर आपने जैसे मान लो स्टार्टअप है, ये स्टार्टअप अगर आपने टॉपिक कर लिया तो उससे रिलेटेड कोई भी आए, क्योंकि ऐसे का टॉपिक इतना शॉर्ट में नहीं आता है वर्ड में, मतलब एक वर्ड का नहीं आता है, उसमें आपको डिटेल में स्टेटमेंट आता है। लेकिन अगर आपने ये टॉपिक प्रिपेयर कर लिया तो आप उस पर लिख सकते हैं। अभी सेकंड टॉपिक है कॉर्पोरेट गवर्नेंस रिलेटेड। आपको पता है एनएसई में बहुत बड़ा स्कैम हुआ है, उसको को लोकेशन स्कैम कहते हैं। उसके बारे में कॉर्पोरेट गवर्नेंस के बारे में ऐसे आ सकता है। फाइनेंशियल इंक्लूजन है, फाइनेंशियल अवेयरनेस है, उसके बाद हेल्थ अवेयरनेस है। अभी भी आपको पता है पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन चालू है, तो उससे रिलेटेड भी टॉपिक आ सकता है। एमएसएमईज है, पीस के बारे में अभी आपको पता है वर्ल्ड में वॉर चालू है रसिया एंड यूक्रेन के अगेंस्ट, तो थोड़ा सा मुझे लगता है पीस से रिलेटेड ना कुछ फिलोसॉफिकल टॉपिक भी आ सकता है यहाँ पर। वर्क फ्रॉम होम है, लर्न फ्रॉम होम है, यानी कि आप इसको देखिए कि उसको आप ऑनलाइन एजुकेशन कह सकते हैं या लर्न फ्रॉम होम भी कह सकते हैं। टेक्नोलॉजी आपको पता है ब्लॉकचेन के बारे में आजकल सब लोग बात कर रहे हैं, क्रिप्टो करेंसी है, उसके बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, मशीन लर्निंग है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, बिग डेटा, डेटा एनालिटिक्स, ये सारे टॉपिक्स अभी आजकल काफ़ी डिस्कशन में चल रहे हैं। एंड फाइनली गिग इकोनॉमी, तो ये सारे जो है ये एक्सपेक्टेड टॉपिक्स है। अगर आप ये दस टॉपिक पे प्रिपरेशन करते हैं, क्या करने का आपको एक एक टॉपिक पे एक एक पेज का राइटअप बना लीजिए। राइटअप मतलब ऐसा पूरा लिखने का नहीं है आपको, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बना लीजिए। एंड उसके बाद अगर ये आपने दस टॉपिक कर लिए तो कोई भी टॉपिक आएगा तो आप ये टॉपिक का जो नॉलेज है वहाँ पर कहीं ना कहीं तो भी यूज़ डेफिनेटली होगा। अभी ये कैसे लिखना है, मतलब ऐसे कैसे लिखना है, इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है। हमारा जो दूसरा यूट्यूब चैनल है ixamBee नाम का, आप वहाँ पर जाइए और ये टॉपिक, ये जो वीडियो है सर्च कीजिए, मैं आपको इसका लिंक भी देता हूँ। तो यहाँ से आप देखना चालू कीजिए। 18.24 जो टाइम है उसके अगर आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया है। अगर आप ये स्पेल्ट फॉर्मूला आपको पता चल गया फ्रेमवर्क, तो आप कोई भी ऐसे कितने भी वर्ड का लिख सकते हैं। मैंने ये फॉर्मूला यूज़ करके दो दो हज़ार वर्ड्स के कम से कम बीस बीस ऐसे लिखे थे उस टाइम जब मैं यूपीएससी का प्रिपरेशन करता था। तो आपको दो सौ, चार सौ, पाँच सौ वर्ड का ऐसे लिखना बिल्कुल ही यहाँ पर मुश्किल नहीं है। यहाँ पर मैंने बताया हुआ है, तो आप ये वीडियो यहाँ पर देख सकते हो।
उसके बाद अभी हमारा SEBI का फेज़ टू का कोर्स चालू है और अगर आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट चाहिए तो आप ये कोड यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और इस बार फेज़ वन में हमारा परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा है। टोटल फिफ्टी क्वेश्चन में से फोर्टी फोर क्वेश्चंस डायरेक्टली हमारे कोर्स से आए थे, जो पेपर टू का मैं बात कर रहा हूँ। तो उसकी वजह से ही आपको पता है कि पेपर वन तो इतना मुश्किल नहीं था और पेपर टू की वजह से ही लोग पास या फेल हुए। तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। ये वीडियो हमारा जो दूसरा यूट्यूब चैनल है ixamBee, वहाँ पर आपको ये मिलेगा। तो जल्द से जल्द आप मतलब इस पे काम करना चालू कीजिए। ये दस टॉपिक बना लीजिए। अगर ये दस टॉपिक आप अच्छे से बना लेंगे तो आपको कोई भी टॉपिक पे ऐसे लिखना इतना मुश्किल नहीं होगा। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.